नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Shaurya Bharat News और मैं हूं आपके साथ अमित खत्री। बताते चले कि बिहार में विधानसभा चुनाव है, तमाम पार्टियां गठबंधन, तमाम पार्टियां रणनीति में जुट गई है। सभी पार्टियां अपनी अपनी रणनीति में जुट गई है। जनता जनार्दन के बीच जाएगी, अपने अपने मुद्दे लेके जाएंगे, अपनी राजनीति के रणनीति के मुद्दे लेके जाएंगे। रणनीति से ही होती है राजनीति। तो क्या कुछ रणनीति है, अभी हम अपने टीम के साथ पहुंच चुके हैं अरवल जिला। जी हाँ, अरवल विधानसभा यहाँ पड़ता है, जो आरजेडी जेडीयू 2015 के गठबंधन में आरजेडी के खाते में सीट गई थी, आरजेडी के वहाँ से विधायक हैं। पर लेकिन इस बार स्थितियाँ अलग हैं, जेडीयू बीजेपी के साथ है, लोजपा के साथ है, यानी कि अलग अलग कुंबा है इनका। तो इस बार क्या कुछ होगा, कौन यहाँ से जीतेंगे, क्या रणनीति है, क्या मुद्दे हैं, इन तमाम बातों से बात करने के लिए आज हमारे साथ है साकेत कुमार उर्फ टुड्डू जी, टुट्टू, साकेत कुमार उर्फ टुट्टू जी। जैसा कि मैं आपको बता दूं, तमाम पार्टियां, बड़ी पार्टी हो या छोटी पार्टी, तमाम पार्टियों की कार्यकर्ता ही रीढ़ होते हैं, उनकी जनता से सीधा संपर्क साधते हैं। तो आज हमारे साथ हैं उनके कार्यकर्ता हैं, मंडल अध्यक्ष हैं। आइए हम उनसे खुद बात करते हैं। सर, सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। सर, पहले ये बताएं कि 2015 का विधानसभा चुनाव था के साथ थी, इस बार स्थितियां अलग हैं। स्थितियां आपके पास एक अलग चुनौती है। कल तक आप आरजेडी के साथ थे, आज आप बीजेपी के साथ हैं। क्या मुद्दे होंगे इस बार, क्या रणनीति बना रहे हैं इस बार चुनाव में जाने के लिए?
सबसे पहले तो मुद्दा हम लोग को है विकास। जो हम लोग को आज अरवल में जो विकास नीतीश कुमार के सरकार में हुआ है, जो पहले जो पति पत्नी की सरकार था, उस सरकार को लोग भी देखा, या नीतीश कुमार के सरकार भी देखा है। हर गांव में हर दलित महादलित टोला तक पहुंच पत्र मने सड़क भी बन गया है। 22 घंटा से 24 घंटा तक बिजली भी रह रही है। हम लोग इन विकास के मुद्दा पर ही वोट यहाँ के जनता करेगी और हम लोग तरह से मजबूत हैं।
कल तक आपके दोस्त आज प्रतिनिधित्व हो गए हैं। कल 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 तक आपके दोस्त कहा जाते थे आरजेडी, आज उनके अगेंस्ट में आपको लड़ना पड़ेगा। उनके काम के बदौलत या फिर अपने काम के बदौलत?
नहीं, अपने काम के बदौलत। मेरे माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी का काम के बदौलत हम लोग चुनाव लड़ेंगे, उनके चेहरा पर चुनाव लड़ेंगे और चुनाव जीतेंगे।
क्या मुख्य मुद्दे क्या होंगे अरवल के? बिजली, पानी, सड़क, इन तमाम बातों को क्या विधायक जी काम किए हैं इन सब चीज़ों पे?
हम लोग को जो है बिजली, पानी और सड़क, ये मेन मुद्दा है। हम लोग काम किए हैं। और जो ये अभी विधायक, जो आरजेडी का विधायक हैं, वो एकदम निकम्मा है, कोई काम नहीं किया है। हम लोग और हम लोग पूरे तरह से तैयारी कर चुके हैं। हर बूथ हर बूथ तक हम लोग अध्यक्ष और सचिव का चुनाव कर चुके हैं। हम लोग तैयारी एकदम कस के कमर कस लिए हैं, कस के चुनाव मैदान में कूदने के लिए हम लोग।
बिजली के प्रति, स्वास्थ्य के प्रति या फिर स्कूल, क्या कुछ क्या?
देखिए, माननीय विधायक जी के तरफ से क्या काम है, वो तो विधायक है उनका तो हम काम तो देख नहीं रहे हैं। अब क्या कर रहे हैं कि फंड बेच रहे हैं, क्या कर रहे हैं, तो हम देख नहीं रहे हैं विधायक जी का।
वो तो हाँ विकास है।
सभी लोग जिस तरह से पंद्रह पंद्रह बनाम पंद्रह की बात चल रही है, पंद्रह साल आरजेडी, पंद्रह साल बीजे जेडीयू गठबंधन, तो ऐसे में क्या लगता है क्या कुछ जन परिवर्तन हुआ है बिहार को?
हाँ बहुत परिवर्तन, ऊर्जा बहुत बड़ा ऊर्जा मिला है बिहार के, परिवर्तन तो हुआ ही है। जहाँ लोग दिन में नहीं घूमते थे वहाँ अब लोग रात में घूम रहे हैं। बारह बजे रात को घूमिए, दिन भर घूमिए, कोई आपको पूछने वाला नहीं है। यही पति पत्नी के सरकार में आप शाम के भी ना अरवल में बैठते, जहाँ हम लोग अरवल में हैं अरवल में आप ना भी बैठते। जी तो बहुत बड़ा ही मुद्दा है हम लोग का, जो शांति अमन चैन भी है। आज हम लोग अरवल ऐसा है कि हर जगह नरसंहार से हम लोग ग्रसित रहते थे, केसबारी से यहाँ के पब्लिक जनता हर कास्ट ग्रसित रहता था। उधर जाइए तो दलित महादलित है, इधर कहिए तो भूमिहार है, लोग कह कह के लड़वाते रहता था उस समय और इसी को मैंने फायदा उठाता। इस सब सब समाप्त हो गया है, अभी जनता समझ गया है।
जी जी।
जनता क्रॉस मैंने लोग करने लगा तो हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी गलत के संगत नहीं रहते हैं, सबका साथ सबका विकास करते हैं। इसलिए गलत के साथ हम लोग कभी भी नहीं देंगे और नहीं देंगे। और नहीं हमारा मुख्यमंत्री किसी को बझाते हैं न किसी को फंसाते हैं, इसलिए विकास के ही रास्ते देखते हैं, नहीं कि उनमें जात पात है।
अगर ये सीट बीजेपी के खाते में चली जाती है तो ऐसे में क्या जेडीयू कार्यकर्ताओं को उदास होना पड़ेगा?
नहीं, उदास क्या होना पड़ेगा, जब ऊपर से हमारा आला कमान से ही होगा कि अरवल में बीजेपी के कोटा में चल जाए तो हम लोग तन मन धन लगा कर और उसको चुनाव निकालने का काम करेंगे।
फिर भी आप मांगते क्या है? मांग फिर भी आपकी चाहत क्या है कि जेडीयू खाते में आए?
हाँ, हमारा चाह हमको चाहत है कि जेडीयू खाता में एक बार दे और लोग देखें अरवल के, हम लोग चुनाव निकाल के दिखाएंगे।
तो ये थे हमारे साथ साकेत कुमार उर्फ टुड्डू जी, जो कि बता रहे थे अरवल में क्या कुछ काम हुआ है और किस आधार पे वो जनता के बीच जाएंगे और जनता से वोट मांगने का काम करेंगे। पंद्रह बनाम पंद्रह की बात उन्होंने कहा, जिस तरह से एक भ्रष्टाचार करप्शन की सरकार और इस बार पंद्रह साल सुशासन की सरकार, सबका साथ सबका विकास का नारा दिया इन्होंने। और अरवल की जनता से एक बार अपील की, अगर बीजेपी या जेडीयू किसी के भी खाते में ये सीट जाती है तो तन्मयता से, धन से, तन से हम काम करेंगे और इस सीट को निकाल के अपने माननीय मुख्यमंत्री राष्ट्रीय अध्यक्ष को देने का काम करेंगे। अपने सहयोगी विश्वनाथ के साथ मैं हूं अमित खत्री, Shaurya Bharat News.